तो हेलो एवरीवन, तो दोस्तों यहाँ Auto Rickshaw Gyan में आप सभी भाई ऑटो ड्राइवरों का स्वागत है। दोस्तों यहाँ आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन दबा आने वाली हर वीडियो की अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगी। तो वीडियो को फटाफट शुरू कर। तो दोस्तों यहाँ ऑटो चल रहा है और खाली सड़क है या भीड़ भाड़ हो कोई भी हो, पर जब आप गाड़ी चलाते हैं और ऑटो रिक्शा का आपका ब्रेक नहीं काम करता है, मतलब वर्क नहीं करता है, तो आपकी मुश्किलें बढ़ सकती है। तो दोस्तों इसके ऊपर मैं पहले भी जो गियर कंट्रोल का वीडियो बना चुका हूँ, तो आज का वीडियो आगे चलते और फटाफट देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों इसके बारे में, तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं ये है जो पार्किंग ब्रेक या फिर कोई हैंड ब्रेक भी कहता है। तो दोस्तों इसका आज जो ऑटो रिक्शा के बारे में आज की जानकारी देने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं ये पिन होती है क्वार्टर पिन, उसके अलावा इस तरह से इसको निकाल देना है। और दोस्तों एक बात ध्यान रखना है, बहुत से ऑटो जो ड्राइवर होते हैं उनकी गलतफहमी जो आज मैं बताने वाला हूँ कि ऑटो ड्राइवर जो नए होते हैं, कभी कभार पुराने भी ऑटो ड्राइवर जो उम्र उनकी ज़्यादा हो जाती है। पर दोस्तों एक बात ध्यान में रखना, ऑटो रिक्शा के बारे में कभी कभार कुछ जानकारियाँ गलत लोग फैलाते हैं एक दूसरे में, तो उसके वजह से आपका नुकसान हो सकता है, या आगे चल के इसकी जानकारी आज मैं देने वाला हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, और आपके जो ऑटो ड्राइवर भाई दोस्त लोग होते हैं उनमें ये चीज़ें, जो ऑटो ड्राइवर जो मेरा चैनल है उसका जो वीडियो शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों अभी ये फ़िलहाल केबल पूरी निकाल देता हूँ, जो हैंड ब्रेक केबल है या पार्किंग केबल भी, भी कहते हैं बहुत से ऑटो ड्राइवर। तो दोस्तों ये अच्छी हो तो इसको डीजल या फिर ऑयल से उसे क्लीन कर लेना है, या ख़राब हो तो इसको चेंज कर सकते हैं। तो इसका ख-, कुल खर्चा जो भी आने वाला है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता दूंगा, या फिर उसके जो नंबर है वो भी आपको नीचे मिल जाएंगी। तो यहाँ दोस्तों मैं बहुत सारे पहले भी वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। तो दोस्तों आपके लिए बहुत सारे काम के वीडियो रहते हैं, तो आप उसे लास्ट तक बने रहना है। तो इसको यहाँ भी सेटिंग जो नट है, जो बीच वाली वायर है केबल की, उसे भी खोल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ आपकी गाड़ी दिन रात चलती है, बारिश धूल मिट्टी, उससे ये जो केबल है ख़राब हो जाता है, या हैंड ब्रेक ख़राब हो जाता है, वर्क नहीं करता है, तो उसके लिए आज का वीडियो है। तो फटाफट वीडियो लास्ट तक बने रहना है दोस्तों। और आपको ये चैनल का नाम Auto Rickshaw Gyan और मैं अनिल बागुल और मेरे साथ है इमरान भाई, जो मैं फिटर है, मिस्त्री है। तो आपको पता है आज का वीडियो आपके लिए है और इसको यूज़ कैसे करते हैं उसके पे भी वीडियो मैं आपको लो बना देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ जो चैनल को एक साल हो चुका है और आपका प्यार ऐसे बना रखना, लाइक और शेयर और कमेंट करते रहना है आपको जो भी प्रॉब्लम हो। तो फिलहाल देख सकते हैं केबल पूरी तरह ख़राब हो चुका है, मतलब जो वर्क नहीं कर रहा है, क्योंकि इसको सात आठ साल हो चुके हैं। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल इसके लिए आप चेंज करते हैं और आगे इसको तीन सेट होते हैं केबल के, और लेफ़्ट और राइट ध्यान देना है दोस्तों। और सेंटर वाले जो बड़ा केबल होता है आगे वाला जो हैंड ब्रेक के पास होता है, तो दोस्तों यहाँ इसका नंबर, कीमत, उसकी पूरी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ आपको पता होना चाहिए आपकी गाड़ी 2stroke हो या 4stroke पर। दोस्तों ये चीज़ें बहुत ही काम की है और बहुत से ऑटो ड्राइवर को लगता है ये हैंड ब्रेक यूज़ करने से या इसका यूज़ वायर है, केबल है लगाने से आपका माइलेज और पिकअप में कोई प्रॉब्लम होगा तो आपकी ये गलत फहमी दोस्तों। तो दोस्तों एक बात ध्यान देना, इसका करने से क्या होता है दोस्तों, ये फिटिंग करते समय ये भी बहुत आसान है, कोई बात नहीं। तो पुराने वाले और नए वाले को इस तरह बांध देना है और उसको खींचते समय धीरे धीरे खींचना है, क्योंकि ये केबल ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो इसलिए इसे आराम से खींचना, क्योंकि सेटिंग करते समय बहुत दिक्कत हो जाती है और प्रॉब्लम बढ़ सकता है। तो दोस्तों आगे चलते और बात को और समझा के बताता हूँ। दोस्तों आपके पास ऑटो ड्राइवर में पैसेंजर बैठे, आप चलाते ऑटो, भीड़ भाड़ हो या फिर खुली सड़क हो, कोई भी जगह हो, ढलान हो, उतार हो या फिर चढ़ान हो, तो दोस्तों जब आप गाड़ी खड़ी करते तो उसमें हैंड ब्रेक खींचने में आपकी गाड़ी पार्क, जो पार्किंग हैंड ब्रेक होता है उसे खींच के रखना है आपको। पीछे जो टायर के ऊटी लगाने की या पत्थर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। या फिर आपको जहाँ भी गाड़ी ऑटो चालू रखना है फिर हैंड ब्रेक खींच के ही रख सकते हैं, जैसे ब्रेक पे पैर रखने के बजाय हैंड ब्रेक खींच के भी रख सकते हैं। पर तारा उसका जो तरीका होता है अलग अलग होता है और आपको बता दूंगा आगे वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में। तो यहाँ आपको देख सकते हैं ये नीचे स्टेपनी होती है, यहाँ आप जहाँ बैठते हैं वहाँ से वायर को उसको निकाल देना है। यहाँ दोस्तों सत्रह नंबर का पाना लगता है दोस्तों, तो रिंग पाना हो या फिर फिक्स पाना, इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ ये लॉक होता है जो दोनों वायर और तीनों वायर का बीच में, तो ये जो लॉक होता है इसको अच्छे से डीजल या किससे धो लेना है उसको, क्योंकि बहुत धूल मिट्टी से ख़राब हो जाता है। अभी आगे वाली वायर निकल चुकी है और उसको फिर फिटिंग करना है। तो दोस्तों बहुत से ऑटो ड्राइवर जहाँ छोटे बच्चे स्कूल के होते हैं, ट्यूशन के होते हैं, उनको ऑटो में जो महीने भर की साल भर की वर्दी होती है वो लगाते हैं। तब दोस्तों आपका हैंड ब्रेक अच्छे से वर्क नहीं करता हो तो, या फिर आप ऑटो चलाते जब आपका ब्रेक जो ब्रेक सिलेंडर अभी लाइनर होते हैं, किट होते हैं, ऑयल होता है, ये जब ब्रेक फेल हो जाते तो ये आपको यहाँ आपकी ऑटो की जान या आपकी खुद को भी बचाने में बहुत कारगर इसकी मदद हो सकती है। तो दोस्तों यह वीडियो मैं आपके लिए इसलिए बनाता हूँ दोस्तों, पैसा तो खर्चा होता है ऑटो है आपका। तो तो दोस्तों Auto Rickshaw Gyan में देख सकते हैं हैंड ब्रेक है, उसका जो नई वाली वायर है और इसकी क्वार्टर पिन और पिन, इसको इस तरह संभाल के रखना है। तो दोस्तों ये चीज़ें इसमें जो वायर का जो गुंडी होती है इसमें अटक जाती है वायर, और उसके बाद हैंड ब्रेक खींचने के बाद अच्छे से वर्क होता है नहीं। आगे चल के देखते पुरानी हो नहीं, इसको यूज़ करते समय ध्यान देना। तो दोस्तों यहाँ मैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब ऐसे जगह जो मेरा चैनल का नाम है Auto Rickshaw Gyan, आप नए हो तो वहाँ भी आके वहाँ कमेंट और लाइक कर सकते हो और सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि आने वाले हर वीडियो में आपको जो शॉर्ट वीडियो में मैं छोटी सी वीडियो डालता हूँ वहाँ भी आप लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपको नोटिफिकेशन आती है तो अच्छे से वीडियो देख लेना दोस्तों, क्योंकि यूट्यूब का एक रिदम होता है, आगे दोस्तों में शेयर कराओ या कोई यूट्यूब में कोई भी प्रॉब्लम ऐसा आता है दोस्तों, कभी क्लेम आता है, कभी कोई कमेंट करता है, तो कुछ भी होता है, तो उसके लिए मुझे ज़्यादा मैं वीडियो तो एडिट नहीं कर पाता हूँ। वक्त निकला जैसे वक्त और या टाइम मिलता है आपके लिए वीडियो अपलोड एडिट सब देखना पड़ता है। अभी फ़िलहाल पूरा देख सकते हैं वायर अभी ये पीछे आ चुकी है। दोस्तों एक बात ध्यान में रखना, ये बहुत काम का है, क्योंकि आपकी जब भी गाड़ी की ब्रेक फेल हो जाए तो ये आप हैंड ब्रेक इसका यूज़ कैसे करते हैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा, और लास्ट तक बने रहना दोस्तों, क्योंकि इसकी जानकारी बहुत कम लोग देते हैं ऑटो रिक्शे के बारे में, और आप लोग दोस्तों में शेयर नहीं करते, इससे भी बहुत प्रॉब्लम होता है। कोई भाई ऑटो ड्राइवर है उसके लिए आपकी ऑटो ये वीडियो शेयर हो जाए तो उसकी जान बच सकती है, या फिर ऑटो का नुकसान होने से बच सकता है। तो दोस्तों ये यूज़ करने से कोई पेट्रोल माइलेज या एलपीजी सीएनजी कोई भी हो या पिकअप में कोई प्रॉब्लम होता नहीं। खाली हैंड ब्रेक आपको उसको अच्छे से ध्यान से नंबर नोट कर लेना दोस्तों। अभी पूरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके चीज़ जो नंबर है, कीमत है, सब डाल दूंगा। तो दोस्तों या भाई मेरा इमरान और मैं अनिल बागुल आपके लिए ऐसे बहुत सारे वीडियो लगातार बनाते रहते हैं, और आप इस पर अमल करना, आगे चल के आपको और भी वीडियो मिलेंगे, और वीडियो लास्ट तक बने रहना। और दोस्तों जो रेड वाला बटन है उसे दबा देने से सब्सक्राइब कहते और बेल आइकॉन, जिसे आने वाली हर हर वीडियो की अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो दोस्तों यहाँ Auto Rickshaw Gyan में से बहुत सारे वीडियो रहते हैं जो हम अपलोड करते रहते हैं आपके लिए। तो फिलहाल व्हील देखते हैं और ब्रेक को चेकिंग करते हैं कि ये वर्क करता है या नहीं, और आगे चल के इसमें अंदर सेटिंग कैसे करते हैं उसकी भी पूरी जानकारी आपको वीडियो में देता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। मैं अनिल बागुल, Auto Rickshaw Gyan में। बाय।